हेलो, इस वीडियो में हम address function के बारे में जानेंगे। तो address function को जानने से पहले हमें यहाँ पे सेल रेफरेंसिंग के बारे में पता होना चाहिए। अगर हमें सेल रेफरेंसिंग का पता नहीं है तो हम यहाँ पे address function को नहीं कर सकते। तीन तरह की सेल रेफरेंसिंग होती है, relative cell reference, absolute cell reference, mixed cell reference. ये रिलेटिव सेल रेफरेंस, इसका जो फॉर्मेट होता है ऐसा फॉर्मेट होता है जैसे यहाँ पे दिया गया है ई थ्री। तो ई क्या है यहाँ पे, ई है कॉलम और थ्री है यहाँ पे रो। इसके बाद जो एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस का फॉर्मेट होता है, ये फॉर्मेट ऐसा फॉर्मेट होता है जैसे ये डॉलर, ये कॉलम के आगे डॉलर लगाया हुआ है, कॉलम जो है यहाँ पे ई है, ई के पहले यहाँ पे डॉलर लगाया हुआ है, तो ये एब्सोल्यूट रेफरेंस है, ये जो कॉलम है। इसके बाद ये थ्री रो है, रो के आगे भी यहाँ पे डॉलर लगाया हुआ है। तो ये जहाँ पे रो और कॉलम के आगे डॉलर लगाया जाता है उस फॉर्मेट को एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस बोला जाता है। इसके बाद है मिक्स्ड सेल रेफरेंस। तो मिक्स्ड सेल रेफरेंस का फॉर्मेट कैसे होता है, ये देखो, ये फॉर्मेट ऐसा भी हो सकता है, ये जैसे डॉलर और इसके बाद ई, ये कॉलम नेम है, इसके बाद थ्री लिखा हुआ है, ये रो का नेम दिया गया है कि रो कौन सी है, थ्री है। या ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे ये जो कॉलम है ई, इसके बाद रो के आगे यहाँ पे डॉलर लगाया हुआ है, ये थ्री रो है, इसके आगे यहाँ पे डॉलर लगाया हुआ है, ऐसा फॉर्मेट भी हो सकता है। तो ये फॉर्मेट कैसे क्रिएट किया जाता है इसको यहाँ पे हम सीखेंगे। तो सीखने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये रिलेटिव सेल रेफरेंस क्या होता है, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस क्या होता है और ये मिक्स्ड सेल रेफरेंस क्या होता है। तो पहले हम इसको करेंगे। तो जो सेल रेफरेंसिंग होती है ये तीन तरह की होती है। सबसे पहले जो सेल रेफरेंसिंग है वो है रिलेटिव सेल रेफरेंसिंग, इसके बाद है एब्सोल्यूट सेल रेफरेंसिंग, इसके बाद है मिक्स्ड सेल रेफरेंसिंग। ये सेल रेफरेंसिंग के तीन टाइप्स है, इनका हमें नॉलेज होना चाहिए तभी हम यहाँ पे address function को कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रिलेटिव सेल रेफरेंसिंग इसके बारे में जानेंगे। तो रिलेटिव सेल रेफरेंसिंग क्या होती है? रिलेटिव सेल रेफरेंसिंग वह होता है जिसमें ना तो रो फिक्स होती है, मतलब रो के आगे डॉलर साइन नहीं होगा, और ना ही कॉलम फिक्स होती है, मतलब कॉलम के आगे डॉलर साइन नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ कि रो और कॉलम के आगे डॉलर साइन नहीं होगा, तो ऐसा फॉर्मेट को रिलेटिव सेल रेफरेंस कहते हैं। इसके बाद अगला जो है वो है एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस। तो एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस वह होता है जिसमें रो और कॉलम दोनों फिक्स होते हैं, मतलब दोनों रो और कॉलम के आगे डॉलर साइन होता है, रो के आगे भी डॉलर साइन होता है और कॉलम के आगे भी डॉलर साइन रेफरेंस को हम एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस कहते हैं। अगला है मिक्स्ड सेल रेफरेंस। तो मिक्स्ड सेल रेफरेंस ये क्या होता है? मिक्स्ड सेल रेफरेंस वह होता है जिसमें या तो रो फिक्स होगा या कॉलम फिक्स होगा, दोनों में से एक फिक्स होगा, या तो रो के आगे डॉलर साइन होगा या कॉलम के आगे डॉलर साइन होगा। तो इस सेल रेफरेंस को हम मिक्स्ड सेल रेफरेंस कहते हैं। तो ये तीन तरह के सेल रेफरेंस होते हैं, इनका नॉलेज हमें होना चाहिए, तभी हम जाके आगे address function को कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे address function को समझेंगे। तो address function को समझने से पहले हम क्या करेंगे, ये हमारे पास डेटा दिया गया है जिसमें कि ये स्टूडेंट नेम है, ये नीचे दिए गए हैं, सब्जेक्ट वन है, इनके यहाँ पे मार्क्स है, सब्जेक्ट टू है, इनके मार्क्स है, सब्जेक्ट वन प्लस सब्जेक्ट टू, इनका यहाँ पे टोटल किया हुआ है। टोटल करने के बाद यहाँ पे हम ये समझेंगे कि रिलेटिव सेल रेफरेंस क्या होता है, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस क्या होता है और मिक्स्ड सेल रेफरेंस ये क्या होता है, और ये जो फॉर्मेट है ये कैसे बनता है, इसको यहाँ पे हम address function के ज़रिए समझेंगे। तो पहले हम यहाँ पे ये जितना भी डेटा दिया गया है यहाँ पे सेल रेफरेंस को समझेंगे। तो ये जो टोटल दिया गया है, अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो टोटल है इसमें सभी में यहाँ पे टू नंबर यहाँ पे ऐड हो जाए, तो इसको कैसे करेंगे? इसको करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद इसका टोटल ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये डी कॉलम और ये हमारी रो है, यहाँ पे थ्री रो पे है, तो यहाँ पे प्लस लिखा। प्लस करने के बाद ये जो है टू यहाँ पे ऐड करना है, तो ऐड करना है ये जो टू है यहाँ पे जी कॉलम और ये थ्री रो इसमें दिया गया है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे 123, 123 में ये यहाँ पे टू ऐड किए तो यहाँ पे 125 आ गए। अगर यही फार्मूला हम यहाँ नीचे अप्लाई करेंगे तो ये देखो यहाँ पे ये जो है ये देखो 124 और 124, यहाँ पे ये टोटल सही आया, 123 में टू ऐड किए तो यहाँ पे 125 हो गए, लेकिन नीचे जो है ये फार्मूला अप्लाई नहीं हुआ। इसको करने के लिए हम यहाँ पे मिक्स्ड सेल रेफरेंस का यूज़ करेंगे। तो ये देखेंगे कि यहाँ पे आप फार्मूला अप्लाई हुआ तो इसमें कौन सी सेल रेफरेंस यूज़ हुई है, तो इसको देखने के लिए 125 इसके पीछे यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे डी थ्री, तो डी थ्री ये क्या है, रिलेटिव सेल रेफरेंस है, प्लस जी थ्री ये भी रिलेटिव सेल रेफरेंस है। जिसके आगे डॉलर साइन नहीं होता है वो रिलेटिव सेल रेफरेंस होता है। ना तो रो के आगे डॉलर साइन होगा ना कॉलम के आगे डॉलर साइन होगा। तो ये रिलेटिव सेल रेफरेंस है। 124 है, इसके पीछे यहाँ पे डबल क्लिक किया तो ये जो है सेल नेम, ये देखो डी फोर, ये डी फोर, ये डी फोर है, डी कॉलम है, ये फोर रो है, डी फोर आ गया प्लस जी, ये जी कॉलम है और ये जो है फोर, ये फोर रो है। तो फोर रो में क्या है, यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं है, तो यहाँ पे 124 ही आएगा। इसके बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ भी सेल नेम ये चेंज हो रहा है, जी फाइव, ये जी फाइव है, ये देखो जी कॉलम है और फाइव यहाँ पे रो है, तो यहाँ भी वैल्यू कोई भी वैल्यू नहीं है। तो ये जो यहाँ पे टोटल आएगा डी फाइव का आएगा, तो ये 139 यहाँ पे ये टोटल आया हुआ है। इसके बाद नीचे ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया तो ये भी जी सिक्स, ये सिक्स यहाँ पे खाली है, तो यही वैल्यू यहाँ पे आ गई है। इसी प्रकार ये नीचे जी सेवन ये खाली है, यहाँ पे जी कॉलम तो है लेकिन यहाँ पे सेवन रो जो है यहाँ पे खाली है। तो हम क्या करना चाहते हैं, सभी में यहाँ पे टू ऐड करना चाहते हैं। तो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मिक्स्ड सेल रेफरेंस इसका यूज़ करना पड़ेगा। इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये जो जी थ्री है, ये देखो ये जी है और ये थ्री है, ये टू जो है हमने सभी में ये ऐड करना है। ये देखो 124 यहाँ भी ऐड करना है, 139 यहाँ भी ऐड करना है, 141 यहाँ भी ऐड करना है, तो सभी में ये ऐड करना है। तो इसको ऐड करने के लिए हम इस वैल्यू को फिक्स कर देंगे। तो ये जो है ये थ्री रो में है, तो थ्री रो यहाँ पे ये थ्री लिखा हुआ है। इसके आगे हम क्या करेंगे, कोई भी वैल्यू अगर फिक्स करनी हो तो उसके आगे डॉलर लगाया जाता है। तो हम डॉलर को लगाने के लिए शिफ्ट, शिफ्ट के साथ डॉलर साइन प्रेस करेंगे। ये देखो डॉलर साइन प्रेस किया तो ये थ्री रो है, इसके आगे यहाँ पे डॉलर साइन आ गया। अब क्या हुआ, ये जो टू है ये फिक्स हो गया। तो फिक्स होने से क्या होगा, ये सभी में टू टू ऐड हो जाएगा। ये देखो इसको करके देखते हैं, फिर एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद ये जो है यहाँ पे क्लिक करेंगे इस सेल पे 125 और यहाँ पे हम नीचे इसको ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये देखो सभी में टू ये ऐड हो गया। ये देखो 124 था, यहाँ पे 126 हो गया। तो यहाँ पे देखते हैं कि ये मिक्स्ड सेल रेफरेंस यहाँ पे यूज़ हुआ कि नहीं हुआ। यहाँ पे इसके पीछे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो डॉलर साइन यहाँ पे थ्री आ गया, ये फिक्स हो गया।
इसके बाद यहाँ पे देखेंगे, यहाँ भी डॉलर साइन लगा होगा थ्री के आगे। ये देखो, ये डॉलर साइन लगा हुआ है, ये थ्री रो है और ये कॉलम है और ये फिक्स हुआ है। यहाँ भी ये फिक्स हो गया है, ये देखो यहाँ भी ये डॉलर साइन लगा हुआ है, थ्री रो है, इसके आगे डॉलर साइन लगा हुआ है। इसी प्रकार यहाँ भी डॉलर साइन लगा हुआ है। इसी तरह से हम अगर कोई वैल्यू फिक्स करना चाहते हैं तो हम मिक्स्ड सेल रेफरेंस जरिए उसको फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे address function को करेंगे। अगर हम ये फॉर्मेट बनाना चाहते हैं कि ये फॉर्मेट कैसे बनाया जाता है, तो इस फॉर्मेट को हम address function के ज़रिए बना सकते हैं। तो ये देखो जैसे ई थ्री है, ई थ्री क्या है, रिलेटिव सेल रेफरेंस है, और ये सेकंड एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस है ये, इसके बाद ये मिक्स्ड सेल रेफरेंस है। तो ये जो फॉर्मेट है इसको address function के ज़रिए बनाएंगे। तो ये बनाने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे address लिखेंगे। ये देखो address यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है रो नंबर। रो का नंबर जो है वो कौन सा है, तो ये देखो यहाँ पे इसको लेंगे हम, ये थ्री रो है, ये देखो यहाँ पे थ्री वन ट्वेंटी फाइव यहाँ पे आया हुआ है, थ्री रो है। तो थ्री हम क्या करेंगे, यहाँ पे थ्री भरेंगे। ये देखो थ्री, इसके बाद फिर कोमा है, ये देखो कोमा लगा हुआ है, कोमा के बाद है कॉलम नंबर। तो कॉलम नंबर कौन सा यहाँ पे लिखेंगे, इसको देखने के लिए हम यहाँ पे ये देखो ए बी सी डी और ये ई। तो ई ये कौन सी पोजीशन पे है, फाइव पोजीशन पे। ये देखो वन टू थ्री फोर और ये फाइव। तो यहाँ पे हम फाइव लिखेंगे। फाइव लिखने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। जब हम कोमा लगाएंगे तो यहाँ पे देखो ये हमारे पास चार ऑप्शन आ जाएंगे। पहले ऑप्शन में हमने क्या करना है, एब्सोल्यूट करना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे फर्स्ट नंबर पे। अगर हमें एब्सोल्यूट रो करनी है तो सेकंड पे क्लिक करेंगे। अगर थर्ड में रिलेटिव रो करनी है तो थर्ड पे क्लिक करेंगे। अगर ये फोर्थ है रिलेटिव, अगर हम ये फॉर्मेट बनाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, ये जो फोर्थ पोजीशन पे है जिसमें ये लिखा हुआ है रिलेटिव, तो रिलेटिव पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। या तो हम यहाँ पे फोर ऐसे लिख देंगे डायरेक्टली, या यहाँ पे ये जो ऑप्शन है फोर पे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमने डबल क्लिक किया, ये देखो फोर यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद ये देखो हमारे पास दो स्टाइल आ जाएंगे कि इस स्टाइल में चाहिए या इस स्टाइल में चाहिए। तो हम ये सेकंड वाला स्टाइल यहाँ पे लेते हैं। तो सेकंड नंबर पे क्लिक किया यहाँ पे, तो यहाँ पे वन आ गया। आने के बाद फिर कोमा लगा के अगर शीट टेक्स्ट ये लिखना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो ये ऑप्शनल है। अगर नहीं लिखना चाहते हैं तो ब्रैकेट को यहाँ पे बंद कर देंगे। ये ब्रैकेट बंद की। इसके बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये फॉर्मेट बन के आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद ई थ्री, ई यहाँ पे क्या है, कॉलम है और थ्री यहाँ पे रो है। ये देखो ई कॉलम है और थ्री यहाँ पे रो है, जिसमें यहाँ पे लिखा हुआ है वन ट्वेंटी फाइव। इसके बाद absolute cell reference address function के जरिए करेंगे, जिसमें कि हमारे पास ये फॉर्मेट आ जाएगा। तो इसको बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे address function यूज़ करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे address लिखा, यहाँ पे address पे डबल क्लिक किया। ये डबल क्लिक करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे रो लिखेंगे, रो नंबर। तो रो का नंबर जो है यहाँ पे थ्री है। इसके बाद कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद ये देखो थ्री रो है, इसी को लेंगे हम वन ट्वेंटी फाइव को। और ये जो है किस कॉलम में है, कॉलम नंबर लिखेंगे यहाँ पे। ये ई जो है फिफ्थ पोजीशन पे है, तो यहाँ पे हम फाइव लिखेंगे। ये देखो फाइव लिखा, फाइव लिखने के बाद फिर कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद यह हमारे पास फिर से यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे, चार ऑप्शन आ जाएंगे कि अब हमने क्या करना है। तो अब हमने क्या करना है, ये फॉर्मेट चाहिए हमें। तो ये फॉर्मेट किस में आता है, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस। तो हम क्या करेंगे, एब्सोल्यूट कहाँ पे है, ये देखो फर्स्ट, ये जो फर्स्ट नंबर है यहाँ पे एब्सोल्यूट लिखा हुआ है, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे या यहाँ पे वन लिख देंगे तब भी एब्सोल्यूट आएगा। तो यहाँ पे हम वन पे यहाँ पे एब्सोल्यूट लिखा हुआ है तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, वन यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। आने के बाद फिर कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगाया। अब यहाँ पे स्टाइल आ जाएंगे, जीरो स्टाइल पे ये स्टाइल है और ये वन स्टाइल पे ये स्टाइल है। तो हम ये सेकंड वाला ये स्टाइल लेंगे क्योंकि हमें ये स्टाइल चाहिए, तो हम सेकंड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक किया तो यहाँ पे वन आ गया। इसके बाद शीट नंबर ये ऑप्शनल है, इसको नहीं लेंगे, इसको ब्रैकेट को बंद कर देंगे। और इसके बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये फॉर्मेट बन के आ जाएगा। ये वाला फॉर्मेट, ये जो फॉर्मेट है एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस है, ये यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो यहाँ पे एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे ई कॉलम है, इसके आगे डॉलर आ जाएगा और यहाँ पे थ्री रो है, इसके आगे डॉलर लग के आ जाएगा। इसके बाद अगला जो फॉर्मेट है ये देखो मिक्स्ड सेल रेफरेंस ये है। इसमें या तो ऐसा स्टाइल भी बना सकते हैं और यहाँ पे ऐसा स्टाइल भी बना सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये फर्स्ट वाला स्टाइल बनाएंगे। मिक्स्ड सेल रेफरेंस में क्या होता है, या तो कॉलम के आगे डॉलर लगा सकते हैं या रो के आगे डॉलर लगा सकते हैं, दोनों में से एक के आगे हम डॉलर लगा सकते हैं। तो ऐसा फॉर्मेट हम मिक्स्ड सेल रेफरेंस में कर सकते हैं। जैसे हमें ये फर्स्ट वाला चाहिए तो ई जो है कॉलम है, कॉलम के आगे यहाँ पे डॉलर लगा हुआ है, तो it means ये क्या है, कॉलम जो है एब्सोल्यूट कॉलम है ये। और थ्री जो है यहाँ पे डॉलर साइन नहीं है तो थ्री क्या है, रिलेटिव है। तो ये फॉर्मेट बनाने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद address, ये और address यहाँ पे आ जाएगा नीचे, यहाँ पे डबल क्लिक किया, address लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद रो नंबर, इसी को लेंगे हम 125, इसी को लेंगे जैसे ऊपर यहाँ पे हमने लिया हुआ है यही लिया। तो रो नंबर जो है यहाँ पे थ्री है, थ्री के बाद फिर कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आगे दिया गया है कॉलम नंबर। तो कॉलम नंबर किस पोजीशन पे है, ये column number A B C D E, तो ई जो है फिफ्थ पोजीशन पे है, तो 125 फिफ्थ पोजीशन पे है। यहाँ पे हम 5 लिखेंगे और फिर कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आगे हमारे पास ये चार ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट में एब्सोल्यूट दिए गए हैं, सेकंड में एब्सोल्यूट रो, थर्ड में रिलेटिव रो और फोर्थ में रिलेटिव दिया हुआ है। तो अब हमें ये फॉर्मेट चाहिए, ये ई, ये डॉलर लगा हुआ है यहाँ पे ई के पहले, और इसके बाद थ्री, यहाँ पे डॉलर नहीं है तो ये रिलेटिव है। तो रिलेटिव रो, ये जो है एब्सोल्यूट रो चाहिए या रिलेटिव रो चाहिए, क्या चाहिए यहाँ पे? जैसे सपोज करो हमें यहाँ पे रिलेटिव रो, ये जो है रो जो है रिलेटिव है, तो ये वाला चाहिए। तो थर्ड पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये थर्ड आ जाएगा। इसके बाद फिर कॉमा लगाएंगे और इसके बाद ये स्टाइल, तो स्टाइल हम ये सेकंड स्टाइल को लेंगे, सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये देखो वन आ जाएगा। इसके बाद शीट टेक्स्ट, ये ऑप्शनल है, इसको नहीं लेंगे। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो ये देखो ये जो फॉर्मेट है ये फॉर्मेट यहाँ पे आ जाएगा। इस फॉर्मेट को हम मिक्स्ड सेल रेफरेंस बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये देखो ई कॉलम है, इसके आगे डॉलर लगा हुआ है, तो ये एब्सोल्यूट है, और ये जो थ्री है इसके आगे डॉलर नहीं है तो ये रिलेटिव है। तो मिक्स्ड में क्या होता है, या तो रो इसके आगे डॉलर लगा होगा या कॉलम इसके आगे डॉलर लगा होगा, तो ये मिक्स्ड रेफरेंस बोलते हैं। तो ये फॉर्मेट बन के यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम address function के जरिए relative cell reference, absolute cell reference और मिक्स्ड सेल रेफरेंस का यहाँ पे फॉर्मेट बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने address function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।